आयोध्या में भोजपूरी फिल्म विवाहतीन को लेकर सीने अभीनेत्री आमरपाली दुबे वाभीनेदा चिंटू पांडे मीडिया से मुखादिब हुए आमरपाली दुबे ने अपने उठते गिरते कैरियर को लेकर मीडिया से कहा कि फिल्मों में आने के लिए उन्हें ज्यादा संघर्ष नहीं करना पड़ा आउडिशन दिया और सिलेक्शन हो गया मैं खुश किस्मत रही हूँ और संघर्ष किया भी तो मैं पुरानी बातों पर रोती नहीं हूँ मुझे खुशी है कि मुझे संगर्ष करने के बाद उसका फल मिला वस ऐसे ही भगवान मेरी मेहनत को देखते रहे और फल देते रहे पेरेंस अपने बच्चों के साथ खड़े हो गए उनका साथ देने लगे तो ना कोई उनका फाइदा उठा सकेगा ना ब्लैक मेल कर सकेगा माता पिता साथ हैं तो कोई भी बेटियों का फाइदा नहीं उठा पाएगा अपनी बेटियों को अपना दोस्त बना कर रखी ताकि भरोसे के लिए उनको कहीं और ना जाना पड़े अगर आप उनके साथ खड़े हो गए आप अगर अपनी बच्चियों का साथ देने लगे तो दुनिया में कोई ना उनका फाइदा उठा सकता है ना उन्हें dominate कर सकता है ना उन्हें blackmail कर सकता है किसी तरीके से बेटियों का पाइदा कोई नहीं उठा पाएगा अगर उनके माता पिता उनके साथ है तो तो आप पहले ही दिन से इतना confidence में अपने बच्चों को रखिए अपनी बेटियों को अपना दोस्त बना के रखिए ताकि उनको भरोसे के लिए कहीं और ना जाना पड़े जहां वो दोखा खायती है थांक यू देखते रहिए डीवी भारती समचार नजर हर खबर पर